ध्यान ध्यान या मेडिटेशन सतत चिंतन की एक कला है। ध्यान में मुख्य रूप से तीन बातों का समावेश है। बाहरी वस्तूओं और आंतरिक अवस्था से अनभिग्य हो जाना। उस वस्तू के प्रती निरंतर जागरुपता जिस पर ध्यान केंद्रित किया गया है और दूसरे मानसिक परिवर्तनों पर सहज रोक या उनसे प्रभावित ना होना। ध्यान आपको शान्ती और आंतरिक सत्भाव खोजने में मदद करता है। सबसे पहले आप पदमासन में बैट जाएं जो की एक ध्यानात्मक आसन है। पदमासन के अलावा ध्यान दूसरे ध्यानात्मक आसन जिससे सुखासन या वजरासन में भी किया जा सकता है। जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठकर अभ्यास कर सकते हैं। पदमासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड आराम दायक स्थिते में सीधा हो, भुजाएं और कंधे धीले हो, सर हलका सा उंचा और आखें बंध हो। अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दिवार का सहारा ले सकते हैं। अब अपने हाथों को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए सुनिश्चित करें कि आपकी उंगलियां आपस में जुड़ी होई हो। अब अपनी बाई हाथेली को अपने पेट के पास लाते हुए अपनी बाई टांग पर रखें और अपनी दाई हाथेली को अपनी बाई हाथेली के उपर रखें। ये ध्यानमुद्रा है तब तक जारी रखें जब तक कि आपकी सांसें कम ना हो जाए बिना किसी वस्तू पे अपना विशेश ध्यान के इंद्रित किये सिर्फ अपने भौहों यानि आईब्रोस पर हलका सा ध्यान दें और अपनी आती जाती सांसों को महसूस करें अब अपना मन अपने विचारों की तरफ ले जाएं और पवित्र और निर्मल विचारों के साथ रहने का प्रयास करें जैसे ही आप ध्यान में लीन हो जाएंगे आपका मन शान्त हो जाएगा और आपकी मानसिक गतिविधी कम हो जाएगी और आपके विचार हत्म हो जाएंगे आप पूरी तरह से चिंता और तनाव से मुक्त होकर आराम महसूस करेंगे ध्यान योग अभ्यास का सबसे महत्व पूर्ण और अभिन्न अंग है इसलिए इस्थिती में सामानी रुप से सांस लेते और छोटे हुए जितने समय तक संभव हो उतने समय तक बैठे रहे ध्यान आपके शरीर और मस्तिश्क को नवजीवन प्रदान करता है आपकी एकागरता बढ़ाने और व्यवहार में सुधार लाने में मदद करता है ध्यान आपको नकारात्मक विचारों से दूर रगता है ये क्रोध, भै, अवसाद और चिंता को दूर कर सकारात्मक विचार और भावनाय विकसित करने में मदद करता है ध्यान आपकी स्मृति, आपके मनोबल और विचारों की स्पष्टता बढ़ाता है ये आपको अधिक सकारात्मक और उत्पादक बनने में मदद करता है ध्यान आपका मस्तिष्क, शांत और निश्चल रखता है और आपको आत्म अनुभूती की ओर ले जाता है जो योग अभ्यास का लक्ष है